Hallelujah, praise the Lord. प्रभु यीशु मसीह में मेरे सभी बहन भाइयों को जय मसीह की। हम परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं आज के समय के लिए जो परमेश्वर ने हमारे जीवन में दिया। सारा आदर, महिमा और जलाल खुदावंद प्रभु यीशु मसीह के सामर्थी नाम को देते हैं। हम आपका स्वागत करते हैं आज की इस नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम परमेश्वर के पवित्र वचन को मेरी भविष्यवाणियों की पुस्तक में से पढ़ेंगे। ये वचन परमेश्वर के दास प्रेरित डॉक्टर ankur narula जी के द्वारा लिखे गए हैं। इन वचनों में पवित्र बाइबल में से गहरे भेदों को बताया गया है और हमारा ये विश्वास है कि पवित्र बाइबल के ये गहरे भेद आपकी मदद करेंगे कि आपको मसीही जीवन में कैसे आगे बढ़ना है, कैसे अपनी टेस्टमनी को अपने जीवन में रिसीव करना है। तो पूरे विश्वास के साथ इन पवित्र वचनों को पूरा सुने।
आज का सामर्थी वचन, वचन को रेमा बनाना। जैसा कि परमेश्वर के पवित्र वचन लूका चार अध्याय उसके बाईस वचन में लिखा है, सबने उसे सराहा और जो अनुग्रह की बातें उसके मुंह से निकलती थी उनसे अचंभित हुए और कहने लगे, क्या ये यूसुफ का पुत्र नहीं? मेरे प्रियो, पवित्र बाइबल बताती है कि प्रभु यीशु मसीह के मुंह से जो अनुग्रह की बातें निकलती थी उन बातों से लोग हैरान हुए। क्यों? क्योंकि जब आप परमेश्वर के साथ हर दिन हर समय व्यतीत करते हैं, आप पवित्र बाइबल को पढ़ते हैं, आप प्रार्थना करते हैं, आप नहीं चूकते हैं, तब परमेश्वर का अनुग्रह आप पर आ जाता है। आदम को भी जब वह परमेश्वर से रोज बात करता था तो उसे वो आम लगने लगा, जबकि उसके ऊपर वो अनुग्रह था। जब चला गया तो उसे मालूम हुआ कि कितना बड़ा अनुग्रह था। इसीलिए जब आप आत्मा में चलते हैं तो आपको थोड़ा मालूम होता है और आपको उसके बाद मालूम नहीं होता है कि परमेश्वर मेरे साथ है या मैं अनुग्रह के नीचे हूँ। लेकिन वो अनुग्रह आपके जीवन में बदला जाता है जब आप परमेश्वर के साथ समय व्यतीत करते जाते हैं और फिर आपकी जिंदगी में जो आशीषें आती हैं आपको उनसे अंदाजा होता है कि हाँ, परमेश्वर का अनुग्रह जो है वो मेरे साथ है, क्योंकि मेरी जिंदगी उस तरह से नहीं चल रही है जिस तरह आम लोगों की चल रही है।
या मेरी जिंदगी को संघर्ष आया लेकिन मेरी जिंदगी की कुछ हानि नहीं हुई, तब फिर आपको मतलब समझ आने लगता है कि मैंने परमेश्वर के साथ जो समय व्यतीत किया है और मैंने परमेश्वर के साथ जो संबंधों को कायम किया है। मेरे प्रियो, हर एक व्यक्ति के लिए रेमा वचन अलग है, हर एक व्यक्ति की मुसीबत अलग है। आप अलग बनाए गए हैं और आपके फिंगरप्रिंट दुनिया में 800 करोड़ लोग हैं, किसी के साथ नहीं मिलते हैं और किसी का डीएनए आपके डीएनए से नहीं मिलता है। सिर्फ परिवार में आपका डीएनए मिलता है, लेकिन आपका फिंगरप्रिंट किसी के साथ नहीं मिलता है। क्यों? क्योंकि परमेश्वर ने आपको दिखाया कि आप अलग हैं, आपकी पहचान अलग है। इसीलिए आपको परमेश्वर के साथ रिश्ता कायम करना है, संबंध स्थापित करना है। और फिर जब आप वचन पढ़ेंगे, आपके अंदर वचन जीवित हो जाएगा और आप महसूस करेंगे कि परमेश्वर ने मुझसे बात की है। अगर आपकी जिंदगी में कोई ऐसा सवाल है जिसका कोई भी जवाब नहीं है, लेकिन जब तक आप वचन को नहीं पढ़ेंगे आपको उस सवाल का जवाब नहीं मिलेगा। और जब आप वचन को पढ़ेंगे तो परमेश्वर आपको जवाब देगा, परमेश्वर आपसे बात करेगा, वचन रेमा बनकर आपके सामने आ जाएगा और फिर आपकी जिंदगी बदल जाएगी। आमीन। पवित्र वचनों के अनुसार अंगीकार। सर्वशक्तिमान परमेश्वर, इस वचन के लिए मैं आपका धन्यवाद करती हूँ। परमेश्वर, मैं ये अंगीकार करती हूँ कि मैं आज से परमेश्वर आपके साथ रिश्ता कायम बनाए रखूंगी और परिस्थिति में बनी रहूंगी। आप मुझे अनुग्रह दें। प्रभु यीशु मसीह के पवित्र और सामर्थ्य नाम में हम मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन। आज के इन पवित्र वचनों के पढ़े और सुने जाने के द्वारा परमेश्वर आप सबको बहुतायत से आशीषित करे। सबको जय मसीह की। God bless you all.